तो नमस्कार दोस्तों, मैं नाम रुद्र, आप देखा RP Information. दोस्तों जैसे मैंने कल आप सभी से प्रॉमिस किया था कि आज मैं metro royale mode को पूरा का पूरा एक्सप्लोर करके आपको दिखाऊंगा, तो इस वीडियो के अंदर पूरा जो metro royale mode है जो आपको 1.1 update के बाद देखने को मिलेगा उसको पूरा एक्सप्लोर करूंगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। एंड वीडियो अगर अच्छा लगे लाइक ज़रूर करना एंड हो सके तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है, जो ऑल नोटिफिकेशन है उसको ज़रूर ऑन करना, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपके सामने नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए ज़्यादा न करके आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे मैंने कल के वीडियो के अंदर आपको बताया था, ये जो metro royale mode है ये pubg mobile के अंदर और एक गेम है, क्योंकि इसका खुद का मैप है, इसका खुद का करेंसी भी है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये जो करेंसी है मेट्रो करेंसी, ये इसका खुद का करेंसी है, यहाँ पर यूसी का कोई भी काम नहीं है। एंड उसी के साथ साथ यहाँ पर खुद का इसका मिशंस भी है। तो ये एक अलग गेम है पबजी के अंदर ही, जिसका अलग अलग रूल एंड रेगुलेशन होने वाला है। तो थोड़ा बहुत मैं आपको दिखा देता हूँ, जितना मुझे पता चला है उतना मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो सबसे पहला आपको कुछ ऐसा लॉबी आपको देखने को मिलेगा एंड यहाँ पर एक गर्ल कैरेक्टर भी आपको देखने को मिलेगा पीछे के साइड। तो पता नहीं ये क्या कर रहा है, पूरा चाइनीज़ में लिखा हुआ है, तो जब ग्लोबल में आएगा तो हमें पता लग जाएगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर और भी बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शंस है, जैसे कि यहाँ पर एक टीवी का ऑप्शन देख पाएंगे ऊपर के साइड है, इसको अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको मिशन देखने को मिलेगा। देख पा रहे ये है स्टोरी मिशन, उसके बाद डेली मिशंस भी है जिसको आपको कंप्लीट करना है। ये तो हो गया पहला। उसके बाद यहाँ पर देख पाएंगे रिवॉर्ड्स भी है, यहाँ पर जैसे हमें रिवॉर्ड मिलता है तो यहाँ पर कुछ रिवॉर्ड भी आपको मिलेगा। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे जितना आप लेवल आगे बढ़ते जाएगा आपका उतना आपको रिवॉर्ड भी मिलेगा। उसी के साथ साथ नीचे बहुत सारे ऑप्शंस है। सबसे पहला जो ऑप्शन है देख पा रहे होंगे यहाँ पर कमांड पोस्ट करके एक ऑप्शन है। तो यहाँ पर शायद जो ग्लोबल प्लेयर्स रहेंगे, जो टॉप पे रहेंगे, उनका शायद ये प्रोफाइल यहाँ पर शो करेगा जब ग्लोबल वर्जन के अंदर आएगा। तो अभी तो पता नहीं, ये एक अलग ही देख पा रहे होंगे मेट्रो के अंदर बैठा हुआ है सबके सब। ये काफ़ी सही फीचर लगा मुझे। तो उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये टैलेंट का है एंड जब ये ग्लोबल वर्जन के अंदर आएगा तब मैं इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बना के आपको समझा दूंगा, अभी कुछ समझ नहीं आ रहा है तो अभी इसको स्किप करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये है ब्लैक मार्केट, जो कि इस गेम के अंदर काफ़ी ज़्यादा वाइटल रोल प्ले करेगा। मतलब आप कह सकते हो एक तरीके से इसी के ऊपर बेस्ड ये गेम पूरा का पूरा होने वाला है, क्योंकि यहाँ से ही आप सारे कुछ चीज़ें परचेज़ कर सकते हो ब्लैक मार्केट से। एंड जैसे मैंने पहले आपको बताया था कि ये जो गेम है ये पबजी के अंदर एक दूसरा गेम है, इसका खुद का रूल्स एंड रेगुलेशन है। तो इस गेम के अंदर ऐसा होता है कि आपको लॉबी से ही गन लेके जाना पड़ता है। तो पहले आपको एक यूएमपी दिया जाएगा, लेवल वन का बैकपैक, ये सारे कुछ दिया जाएगा। एंड जब भी आप गेम के अंदर जाओगे वहाँ पर जो भी सारी चीज़ें आप कलेक्ट करोगे वो आपकी इन्वेंटरी के अंदर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे पास दो बैकपैक है, तो मैं इसको सेल भी कर दे सकता हूँ। एंड यहाँ पर एक बैकपैक यहाँ पर मैंने इक्विप कर लिया।
एंड यहाँ पर लॉबी से ही गन सिलेक्ट करके आपको मैच के अंदर जाना पड़ता है। एंड पिछले मैच के अंदर मैंने एक बॉट को मार के शॉर्ट गन उठाया था एंड शॉर्ट गन लेके मैं मैच को एग्जिट कर दिया। तो ये शॉर्ट गन भी मेरे इन्वेंटरी के अंदर आ गया है। एंड जब मैं पहले खेल रहा था तब मैंने एम फोर परचेज़ किया था, जो कॉइन है मेट्रो कॉइन से, ये तो एम फोर चला गया क्योंकि मैं उस मैच के अंदर मर गया था। तो अगर आप गन परचेज़ करते हो एंड मैच के जाके आप मर जाते हो तो आपका गन चला जाएगा। तो ये इसका एक कह सकते हो एक नया रूल है। एंड यहाँ पर देख पा रहे आप एम फोर का लेवल है कुछ जिसको आप परचेज़ कर सकते हो। एंड परचेज़ का प्राइस देख सकते हो यहाँ पर वन थर्टी वन के ये इसका प्राइस है, तो जिसको आप परचेज़ कर सकते हो। तो ये ब्लैक मार्केट का यहाँ पर फ़ायदा है एंड आप इन्वेंट्री से सारे कुछ यहाँ पर सिलेक्ट करके गेम के अंदर जा सकते हो। तो ये एक गेम का अलग ही कुछ चीज़ें हैं। एंड बाकी यहाँ पर बहुत सारे मटेरियल्स मिलता है, जैसे कि ये वॉच हो गया, यहाँ पर बहुत सारे आपको कंपास, ये सारे कुछ बहुत सारे मिलता है। तो अभी तो ठीक से पता नहीं चल रहा है कि इसका काम क्या है, तो जब ग्लोबल के अंदर आएगा तब शायद डेडिकेटेड मैं वीडियो बना के आपको समझा दूंगा कि इन सारी चीज़ों का काम क्या है, क्योंकि अभी ये बीटा वर्जन के अंदर है, इतना क्लियरली हमें पता नहीं चल रहा है। तो उसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारे चीज़ें देखने को मिलते हैं, जैसे कि एक रैंकिंग का ऑप्शन है, जहाँ से जो सर्वर रैंकिंग होगा, रीजन रैंकिंग हुआ या फ्रेंड रैंकिंग, यहाँ से आप देख सकते हो। तो अभी तो कोई रैंकिंग नहीं है क्योंकि ये बीटा वर्जन के अंदर है। तो ये पूरा का पूरा इंटरफेस है, मैंने समझा दिया आपको। तो अभी हम मैच स्टार्ट करेंगे एंड यहाँ पर आपको तीन मैप देखने को मिलेगा, कोई अलग मैप नहीं है, इरंगल इरंगल के अंदर ही मैप्स है, थोड़ा मतलब आपको जगह के अंदर चेंजेस देखने को मिलेगा। एक जो पहला वाला मैप है ये यसना साइड का है, पर वहाँ पर यसना के बिल्डिंग आपको ये सारे कुछ देखने को नहीं मिलेगा। नए बिल्डिंग्स आपको देखने को मिलेंगे, बहुत सारे नए नए चीज़ें देखने को मिलेगा, जिसको मैं इस वीडियो के अंदर एक्सप्लोर करके दिखाऊंगा। एंड जितना लेवल आपका अप होगा, अगर मेरा दस लेवल हो जाता है तो ये तीसरा वाला मैप ओपन हो जाएगा। तो आप कह सकते हो टोटल यहाँ पर सिर्फ दो ही मैप है, यहाँ पर ये पहला एंड दूसरा वाला जो मैप है ये एक जैसा ही है, मतलब एक ही लोकेशन के ऊपर बेस्ड है। तो जैसा मैंने आपको बताया था कि लॉबी से ही आपको सब कुछ लेके जाना पड़ता है इस metro royale mode के अंदर। तो देख पा रहे होंगे मैंने एम फोर परचेज़ किया था मेट्रो कॉइन देके एंड उसको मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद जो भी हेल्थ किट है, एनर्जी ड्रिंक है, ये सब कुछ मैं ले लिया बैकपैक के अंदर। एंड अभी करते हैं गेम को स्टार्ट एंड आपको दिखाते हैं कि कैसा होने वाला है हमारा metro royale mode. तो देख पा रहे होंगे मैप काफ़ी छोटा है, जो metro royale mode का मैप है एंड यसना एरिया के ऊपर बेस्ड है, पर सब कुछ चेंजेस है एंड काफ़ी कुछ मिस्टीरियस चीज़ें हैं इस छोटे से मैप के अंदर, जिसको मैं थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करके आपको दिखाऊंगा। पहले आपके सामने एक जोन के टाइप कुछ रहेगा, उसके बाद कुछ सेकंड के बाद वो हट जाएगा एंड आपका गेम स्टार्ट हो जाएगा। एंड अभी पूरा क्लियर नहीं हुआ है कंसेप्ट क्या है इस गेम का एंड अभी कोई भी बंदे मुझे देखने को नहीं मिले, सब कुछ बॉट ही था। तो अभी मैं जाता हूँ सबसे एक हाईलाइटिंग जगह जो कि एक कैसल टाइप है, देख पा रहे होंगे। एंड यहाँ पर मतलब चारों ओर आपको देखने को मिलेगा बॉट का स्क्वाड एंड यहाँ पर पूरा प्रो बॉट्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि आपको पीक करके भी मारेंगे, मॉली भी फेंकेंगे आपके ऊपर, नेट भी फेंकेंगे एंड अच्छा खासा डैमेज देगा आपको। तो प्रो बॉट्स भी आपको देखने को मिलेगा इस मोड के अंदर एंड यहाँ पर भी बॉट मुझे देखने को मिलता है। एंड ये जो कैसल है यहाँ पर हर एक कोने के अंदर आपको बॉट देखने को मिलेगा, शायद कुछ प्रोटेक्ट कर रहे हैं ये लोग, ये कंसेप्ट होगा इसका। एंड इसके अंदर एक बॉस भी रहता है, बॉट बॉस जिसे कह सकते हो आप, पर उसका हेल्थ काफ़ी ज़्यादा रहता है। एंड उसके पास बहुत अच्छे खासे गन रहता है, काफ़ी बार शॉर्ट गन रहता है, काफ़ी बार उसके पास मतलब एम टू फोर नाइन रहता है। इसी मैच के अंदर एम टू फोर नाइन था उसके पास, जिसको मारने मतलब दम निकल जाएगा आपको मारने में, तो इसलिए मैं उससे बच के निकल जाता हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वो मुझे डैमेज दे देता है। एंड आपको हर एक कोने के अंदर आपको यहाँ पर बॉट देखने को मिलेगा। तो देखना है कि ये मोड जब ग्लोबल वर्जन के अंदर आएगा तब क्या यहाँ पर बॉट रहता है या फिर प्लेयर्स को ही कुछ रोल दिया जाता है करने के लिए, तो ये तो आगे जाके हमें पता चलेगा। तो यहाँ पर तो ज़्यादा कुछ नहीं है, थोड़ा बहुत मैं एक्सप्लोर करने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है, पर ये जो आप बॉस बॉट कह सकते हो वो मेरे पीछे ही लग जाता है, मतलब मेरे को मारने के चक्कर में। एंड यहाँ पर बहुत सारे नए नए चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है मेट्रो। एंड मेट्रो का देख पाएंगे यहाँ पर ये डोर है, एंट्रेंस आप कह सकते हो। तो अभी मैं नीचे जाता हूँ, एकदम अंडरग्राउंड में मेट्रो है। एंड यहाँ पर देख पा रहे मैं आ चुका है। एंड यहाँ पर आपको देखने को मिलता है मेट्रो। एंड ये एक छोटा सा आप कह सकते हो, छोटा सा ट्रेन आप कह सकते हो, मिनी ट्रेन, तो इसको आप चला सकते हो। एंड बहुत बार आपने देखा होगा रियल लाइफ में भी ऐसा हमें देखने को मिलता है, ट्रेन आने से पहले या ट्रेन जाने के बाद ऐसे लोग जाते हैं इसके ऊपर ऐसे ही चढ़ के, तो उसी टाइप का कुछ है। मुझे ठीक से इसका नाम नहीं पता, जिनको नाम पता है नीचे कमेंट पे ज़रूर बता देना। तो इसको लेके आप आगे भी जा सकते हो, पीछे के साइड भी जा सकते हो। एंड आपको एक स्टेशंस भी देखने को मिलेंगे मिडिल में, जिसके अंदर मैं उतरा भी था। एंड थोड़ा बहुत मैं एक्सप्लोर करने की कोशिश करता हूँ कि क्या कुछ है। तो यहाँ पर जैसे मैंने बताया कुछ मटेरियल था जिसको मैं कलेक्ट करता रहा। एंड यहाँ पर हर एक जगह के अंदर आपको ऐसा क्रेट देखने को मिलेंगे। कुछ टाइम बाद ये ओपन होगा एंड यहाँ से आपको ये सारे कुछ मटेरियल मिल जाएगा जिसको आप यूज़ नहीं कर सकते। तो ये बीटा वर्जन है, शायद इसके अंदर ही हम इसको यूज़ नहीं कर सकते, पर ग्लोबल के अंदर शायद इसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो अभी जब ग्लोबल के अंदर आएगा तब पता चल जाएगा। तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा कुछ तो नहीं है, पर लोकेशन काफ़ी मस्त है एंड अच्छा खासा फाइट भी होगा मेट्रो के अंदर जब ये ग्लोबल के अंदर आएगा। तो अभी एकदम एंड स्टेशन में चलते हैं मेट्रो लेके, हमारा छोटा सा जो ट्रेन है इसको लेके। एंड इसके अंदर फोर सीटर है, तो आप अपने स्क्वाड के साथ आराम से बैठ सकते हो एंड मज़ा ले सकते हो मेट्रो का। एंड अंडरग्राउंड है पूरा का पूरा, एक नया चीज़ ऐड हुआ है पबजी के अंदर। एंड इसको मैं थोड़ा आगे पीछे करता हूँ, मज़ा आता है करने में। तो काफ़ी सही लग रहा है, काफ़ी सही एक्सपीरियंस था मेरे मेट्रो के अंदर। एकदम एंड स्टेशन में मैं आ गया एंड अभी चलते हैं ऊपर, यहाँ से मैं निकल जाऊँगा। तो ये तो हो गया पूरा का पूरा मेट्रो हमारा जो नया आपको देखने को मिलेगा ये metro royale mode के अंदर, जो कि काफ़ी बढ़िया लगा मुझे। एंड दोस्तों ये metro royale mode के अंदर कुछ सीक्रेट चीज़ें भी आपको देखने को मिलेगा। तो मैं जब इस लोकेशन में आया, देख पा रहे पानी का एरिया है एंड मैप के अंदर देख पा रहे पूरा चारों तरफ से ये घिरा हुआ है, लगता है किसी को यहाँ पर बंदी बना के रखा गया है। तो थोड़ा मैं जब आगे जाता हूँ तो देख पा रहा हूँ यहाँ पर कुछ जंप करते हुए मुझे दिखा, आपने देखा होगा शायद, अगर आपने नहीं देखा वीडियो को स्किप करके थोड़ा आगे जाके देख सकते हो। तो जो कूदता हुआ चीज़ देखा उसको मैं एक्सप्लोर करने के लिए इस पानी के अंदर जाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ से। तो यहाँ से मैं किसी भी तरीके से पानी के अंदर नहीं जा पा रहा हूँ, शायद कुछ बैरियर टाइप है कि आप यहाँ से पानी के अंदर नहीं जा सकते।
2,000 years later.
तो थोड़ा इधर उधर घूमने के बाद फाइनली एक जगह मुझे मिल जाता है अंदर जाने का। देख पा रहा हूँ यहाँ पर एक छोटा सा जगह है जिससे मैं अंदर जा सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ एंड अभी चलते हैं पानी के अंदर एंड देखते हैं ये है क्या चीज़। तो भाई जो चीज़ मुझे सामने देखने को मिला, मतलब पहली बार तो लिटरली मेरा फट गया था इसको देख के। ओ भाई यहाँ पर हमें देखने को मिलता है एक WATER MONSTER. ओ भाई खतरनाक चीज़ है एंड भाई देख के पूरा फट गया था मेरा कि ये है क्या चीज़। एंड यहाँ पर कंसेप्ट था, शायद कुछ ऐसा कंसेप्ट यहाँ पर लाया गया है कि जो कैसल था, जो मैंने इससे पहले आपको दिखाया, उस कैसल में इसी को शायद प्रोटेक्ट किया जा रहा है बॉट की ओर से कि एक मॉन्स्टर को यहाँ पर रखा गया है शायद कुछ एक्सपेरिमेंट के लिए। तो ऐसा हो सकता है, कंसेप्ट है, पर पानी वाला ये मॉन्स्टर मुझे काफ़ी सही लगा। पर ये बीटा वर्जन में है इसलिए इसका कोई आ, मतलब साउंड नहीं है, मतलब मॉन्स्टर का कोई भी साउंड आपको सुनाई नहीं देगा। पर जब ग्लोबल वर्जन के अंदर आएगा तब मुझे लगता है कि साउंड भी पबजी वाले ऐड करेंगे मॉन्स्टर का, तभी ये बढ़िया लगेगा। एंड देख पाएँगे ये कुछ डैमेज आपको नहीं करेगा, बस ऐसे ही ये अपने मन में चलता रहेगा, आपको कुछ भी ये डैमेज नहीं करेगा। पहले तो मुझे लगा कि मैं गया ये मार देगा मेरे को ऐसा कुछ, तो ऐसा कोई नहीं है। देख पा रहे काफ़ी बड़ा मॉन्स्टर है एंड ये ऊपर उठ के ऐसे जंप भी कर रहा है, तो काफ़ी सही लगता है मुझे ये देखने में। एंड भाई काफ़ी नया चीज़ पबजी वाले ऐड कर रहे हैं अभी गेम के अंदर। तो आपको ये WATER MONSTER कैसा लगा नीचे कमेंट पे ज़रूर बताना। एंड देखते हैं जब ग्लोबल के अंदर आएगा तब ये कुछ हमें डैमेज करता है या नहीं, ये तो हमें आगे जाके पता चलेगा। पर फिलहाल तो ये कुछ भी डैमेज नहीं करता, एकदम प्यारा सा हमारे पास पास से जा रहा था मॉन्स्टर, कुछ भी नहीं कर रहा है जैसे कि आप देख सकते हो। तो आपको ये WATER MONSTER कैसा लगा कमेंट पे ज़रूर बताना। एंड metro royale mode के अंदर आपको आसमान में भी एक मॉन्स्टर उड़ता हुआ दिखेगा, मतलब WATER MONSTER के साथ साथ आपको आसमान में भी एक ड्रैगन उड़ता हुआ दिखेगा। तो अभी तो इसका फिलहाल कोई नाम नहीं रखा गया है एंड ये भी अपने मन में ही उड़ता रहेगा इधर उधर, आपको कोई भी डैमेज नहीं करेगा। एंड इसका भी अभी कोई साउंड सुनाई मुझे नहीं दिया है, बीटा वर्जन है इसलिए, तो जब ग्लोबल के अंदर आएगा तब शायद इसका साउंड भी हमें सुनाई दे। एंड काफ़ी डरावना सा लगता है ये भी, एंड काफ़ी ऊपर उड़ रहा है, तो शायद ग्लोबल के अंदर जब आए तो ये नीचे भी आ सकता है। एंड इसको अगर आप फायरिंग भी करते हो इसके ऊपर तो कोई इसको फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये अपने मन में उठता रहेगा, तो कोई इसको दिक्कत नहीं आएगा। तो ये मॉन्स्टर भी आपको कैसा लगा, ड्रैगन मॉन्स्टर या आप ड्रैगन कह सकते हो इसे, नीचे कमेंट पे ज़रूर बताना, मुझे तो काफ़ी सही लगा ये चीज़। तो metro royale mode के अंदर आपको मैप के दो कॉर्नर में ऐसे ग्रीन धुआं उड़ता हुआ दिखेगा, जिससे आप शायद गेम से एग्जिट कर सकते हो, क्योंकि अभी तो गेम के कंसेप्ट के बारे में ठीक से पता नहीं है हमें, जब ग्लोबल के अंदर आएगा तभी हमें पता चलेगा। तो जब मैं ये धुआं के सामने जाता हूँ तो मुझे एक साइन देखने को मिलता है एग्जिट का, तो उसको अगर मैं कर देता हूँ, देख पाएंगे यहाँ पर एग्जिट का साइन आ चुका है। तो अगर यहाँ पर मैं एग्जिट कर देता हूँ तो थोड़ा लोड लेता है एंड उसके बाद आप गेम से ऑटोमेटिकली बाहर आ जाते हो।
तो यही था metro royale mode and जितना हो सका मैं शॉर्ट वीडियो के अंदर आपको समझाने की कोशिश किया, दिखाने की कोशिश किया सारे के सारे चीज़ें। एंड ज़्यादा मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ, एक ही वीडियो के अंदर आपको पूरा मैंने सब कुछ कवर करके दिखा दिया जितना था। एंड अगर कोई नया चीज़ें मुझे देखने को मिलता है मैं ज़रूर उसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। तब तक आपको ये मेट्रो मोड का गेम प्ले कैसा लगा नीचे कमेंट पे ज़रूर बताना। एंड वीडियो अगर अच्छा लगे लाइक ज़रूर करना एंड वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ताकि उन सभी को पता चले metro royale mode के बारे में। एंड अगर आपने अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो आप जाके फॉलो कर सकते हो। इंस्टा आईडी है RP Information. तो चलिए फिर बात होगा एक नया वीडियो के साथ, तो चलते हैं, have a nice day.